Supreme Court ने मस्जिद को उसके परिसर से हटाने के Allahabad Highcourt के आदेश के खिलाफ दायर याचिकाओं को खारिज कर दिया और high court के 2017 के आदेश की पुष्टि की। सोमवार को Supreme Court के अधिकारियों को तीन महीने के भीतर इलाहाबाद उच्च न्यायालय के परिसर से एक मस्जिद को हटाने का निर्देश दिया, जिसमें विध्वंस का विरोध करने वाले याचिकाकर्ताओं को बताया गया कि संरचना एक समाप्त पट्टे की संपत्ति पर खड़ी थी और वे इस पर दावा नहीं कर सकते। जारी रखने का अधिकार। न्यायमूर्ति एम आर शाह और न्यायमूर्ति सी टी रवि कुमार की पीठ ने उच्च न्यायालय के आदेश में हस्तक्षेप करने से इनकार कर दिया और याचिकाकर्ता को उच्च न्यायालय परिसर से मस्जिद को हटाने के लिए तीन महीने का समय दिया। यह नोट किया गया कि यदि तीन महीने के भीतर इसे मंजूरी नहीं दी जाती है तो उच्च न्यायालय निर्माण को ध्वस्त कर सकता है और याचिकाकर्ता वक्फ मस्जिद उच्च न्यायालय को वैकल्पिक भूमि के लिए राज्य सरकार को एक प्रतिनिधित्व करने की अनुमति भी देता है। पीठ ने कहा कि उसे उच्च न्यायालय के अपेक्षित फैसले और आदेश में हस्तक्षेप करने का कोई कारण नजर नहीं आता। इसने कहा, हालांकि यह याचिकाकर्ताओं के लिए वैकल्पिक भूमि की मांग करने वाली राज्य सरकार को एक विस्तृत प्रतिनिधित्व करने के लिए खुला होगा, जिसे और अपने गुणों पर विचार किया जा सकता है और उच्च न्यायालय के आदेश को चुनौती देने वाली याचिका पर विचार करने से इनकार कर दिया। पीठ ने कहा कि मस्जिद सरकारी पट्टे की भूमि पर स्थित थी और अनुदान 2002 में रद्द कर दिया गया था और पट्टे को रद्द करने के बाद 2004 में इसके विस्तार के लिए भूमि को उच्च न्यायालय के पक्ष में वापस कर दिया गया था। वक्फ मस्जिद उच्च न्यायालय का प्रतिनिधित्व करने वाले वरिष्ठ अधिवक्ता कपिल सिब्बल ने मस्जिद का इतिहास सुनाया और, और कहा कि मुसलमान नमाज अदा कर रहे थे और वजू की भी व्यवस्था थी। उन्होंने कहा कि मस्जिद high court के बाहर सड़क के उस पार स्थित है और यह कहना गलत है कि यह high court परिसर में थी। सिब्बल ने कहा कि 2017 में सरकार बदल गई और नई सरकार बनने के बाद मस्जिद के खिलाफ एक जनहित याचिका दायर की गई और कहा कि मस्जिद दशकों से एक सार्वजनिक मस्जिद के रूप में काम कर रही थी। यूपी सुन्नी वक्फ बोर्ड का प्रतिनिधित्व करने वाली वरिष्ठ अधिवक्ता इंदिरा जयसिंह ने प्रस्तुत किया कि हालांकि भूमि सरकार की थी, बोर्ड सार्वजनिक उपयोग के लिए मस्जिद के कब्जे में था। उन्होंने कहा कि उनका मुवक्किल एक वैकल्पिक साइट देने को तैयार है और वे इस बात पर जोर नहीं दे रहे हैं कि वहां नमाज अदा की जाए। उच्च न्यायालय का प्रतिनिधित्व करने वाले वकील ने तर्क दिया कि याचिकाकर्ता ने अनावश्यक रूप से मामले को धार्मिक रंग दिया। शीर्ष अदालत ने मस्जिद के वकील से यह समझने की कोशिश करने को कहा कि उनका कोई अधिकार नहीं है क्योंकि यह पट्टे की संपत्ति है, पट्टा समाप्त कर दिया गया था और भूमि को फिर से शुरू कर दिया गया था और इस अदालत द्वारा पुष्टि की गई थी। आप इसे जारी रखने के अधिकार के रूप में दावा नहीं कर सकते। यूपी सरकार की ओर से additional solicitor general Aishwarya Bhati ने कहा कि high court से सटी एक और मस्जिद है। 2004 में भूमि को उच्च न्यायालय के लिए फिर से शुरू किया गया था और अब यह 2023 है। उन्होंने कहा कि वे सरकार बदलने के अलावा कोई अन्य आधार नहीं उठा रहे हैं। यह मामला अभिषेक शुक्ला द्वारा इलाहाबाद उच्च न्यायालय में दायर एक याचिका से उत्पन्न हुआ है, जिसमें तर्क दिया गया है कि मस्जिद एक वक्फ संपत्ति जमीन पर खड़ी थी जो मूल रूप से उच्च न्यायालय की थी।